कि अधुसे यूपून गुट बार्णिंग एवरे स्टुडेंट पांच दसमलों तीन के दूसरे परसंड के अपन बात करेंगे पहला परसंड करवाजे था आपको पिछले वीडियो में तीन प्लस 11 प्लस 19 प्लस और डॉट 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 प्लस आठसो पीन का योग फल गयाद करो अब जो पहला प्रसंड किया था उसके अंदर अपने को पदों की संक्यती भी थी कि 11 पदों का योग 12 पदों का योग 50 पदों का योग कितने पदों का योग गयाद करना है लेकिन इसके अंदर अपने को अंतिम पद दिया हुआ है प्रथम पद दिया हुआ है अब कितने पद है वो अपने को पता नहीं है और पदों का योग फल भी ग्याद करना है तो सबसे पहले अपने को इस प्रसंज देखना है कि पहले अपने को पदों की संक्या ग्याद करनी है कि य सारवंतर D का मान है 11-3 बराबर 8 और अंतीम पद जिसको A N से लिखा जाता है उसका मान कितना है 803 तो इस प्रकार प्रथम पद सारवंतर और अंतीम पद इससे अपन पहले ज्याद करेंगे N का मान क्योंकि A N का सूतर क्या होता भी A N बराबर A A plus N minus A गुणा D N का मान है 803 बराबर A का मान 3 प्लस N minus 1 N का मान ग्याद करना है D का मान है 8 803 बराबर 3 प्लस 8 का अंतर गुणा कर लो 8 N minus 8 3 में से minus का 8 गया तो बच जाएगा 8 N minus 5 यह minus का 5 है पक्सांदन करेंगे तो प्लस का हो जाएगा और बराबर 8 N N बराबर हो जाएगा 803 और 5 होगे 808 और 8 गुणा में है पक्सांदन करेंगे तो बाग में आठ का बाग दो 801 808 में 101 बार तो इस स्रेनी के अंदर को लुपद कितने है 101 N का मान कितना है 101 अब अपन ज्याद करेंगे इन 101 पदों का योग फल्ट S N बराबर N बटा 2 कॉस्टक 2 A प्लस N माइनस A गुणा D तो S 101 बराबर 101 बटा 2 कॉस्टक 2 गुणा A का मान कितना है 3 2 गुणा 3 प्लस N का मान 101 माइनस A और D का मान है 8 S 101 बराबर 101 बटा 2 कॉस्टक 3 का 2 से गुणा करेंगे 6 प्लस N 101 में 1 गया 100 100 का 8 से गुणा करेंगे तो 800 S 101 बराबर 101 बटा 2 कॉस्टक 800 और 6 होगे 806 बराबर 101 गुणा 806 बटा 2 2 का भाग देदू 806 में यह हो जाएगा 403 101 गुणा 430 इनका अपस में गुणा कर लो बई 101 का 3 से गुणा करेंगे तो यह 303 हो जाएगा और एक बच गया 101 का 4 से करेंगे तो 404 और 405 405 0 3 क्लिए रहे हैं यहाँ पर तो इस प्रकार अपने को यदि प्रसंद के अंदर पदों के संख्या नहीं दे रखी है और योगफल सीधा पूछाए तो पहले अपन पदों के संख्या ग्यात करेंगे और उसके बाद उनका योगफल ग्यात करेंगी आए इनका को नहीं करना ना 400 साल पांच दो आसल जोड़ा नहीं 407 0 3 तो इस प्रकार इस प्रसंद को अपने को अल करना अगला प्रसंद देखती है अपन नेक्स्ट नेक्स्ट प्रसंद है समांदर स्रेडी 9, 17, 25 के कितने पद लिये जाएं कि उनका योग 636 है तो ऐसे कितने पद होंगे अब यहां अपने को योगफल दे रखा है प्रसंद में कि समांदर स्रेडी के कितने पद होगा योगफल क्या होगा 636 तो यहां से अपन प्रथम पद ग्यात कर सकते हैं 9 होगा सारव उनका ग्यात कर सकते हैं 17 में से 9 को गटाएंगे D हो जाएगा और S N कमांद दिया होगा यहां से अपने N कमांद ग्यात करना देखिए दर A कमांद 9 D कमांद 17 माइनस 9 बराबर 8 और S N कमांद दिया होगा है कि कि योगफल होगा वो कितना है 636 देखिए दर S N का सूत्र क्या भी S N बराबर N बटा 2 कोस्ट 2 A प्लस N माइनस A गुणा D किलियर है S N कमांद कितना है 636 बराबर N कमांद अपने को ग्यात करना सिधा लेकिए N बटा 2 2 गुणा A कमांद 9 9 18 प्लस N माइनस A गुणा D कमांद है 8 तो 636 गुणा दो ये बाग में है दर बाग में रनो दो इसको एक बार N बटा दो कॉस्ट अक 18 प्लस 8 का अंदर गुणा करो 8 N माइनस 8 तो 636 बराबर N बटा दो कॉस्ट 18 में से 8 गया 10 8 N प्लस 10 बराबर 636 बराबर N बटा दो और यहां से मैं कोमन दे देता हूं 2 पीछे क्या बचेगा कॉस्ट अक में 4 N प्लस 5 दो से 2 कट गया अब इदर हो जाएगा 636 बराबर अब 4 N प्लस 5 का इदर N बच गया N से गुणा करते हैं तो 4 N का N से गुणा करेंगे 4 N स्क्वेर प्लस 5 N का 5 का N से करेंगे तो 5 N ये प्लस का है पक्षांत्रन करदू 4 N स्क्वेर प्लस 5 N माइनस 636 बराबर 0 अब देखे तर यहाँ पर अपने को यहाँ पर अपने को द्वीगा समीकन प्राप्त हुआ है द्वीगा समीकन तीसरे अजया है द्वीगा समीकन को सरल करने के तीन तरीके थे पहला गुननखन विदी दूसरा स्री दराचरी विदी और तीसरा पूर्ण वरग विदी उन तीन तरीके से अपन द्वीगा समीकन को सरल करके उनके मान ज्याद कर सकते हैं तो अपने गुणनफिन विदी का उप्योग करते हैं यहां पर 5N की, गुणनफिन विदी में क्या था, बीच वाले खंड के दो टुकडे करने, गुणा करने पर पहले और तीसरे का गुणनफिल क्या ना चीए, बराबर, तो जाएगा यहां 4N स्क्वेर प्लस, 35N माइनस, 48N शबणा खंड माइननस, 634, देखी दर यह क्या से हैं, 53 presenting 48 से गुणा करूँगा, 53 का मैं 48 से गुणा करूँगा, तो भी आजाएगा वोके बराबर होगा, 636 का में 4 से गुणा होगा, इसका भी उतर हैगा 25, 44, और इसका भी उतर हैगा 35, 45, 44, ये भी 35, 44, इनका गुन बराबर है अब 53 में ऐसे 48 घटाएंगे पीछे कितना बचेगा पांच और त्रेपन का 48 गुणा करेंगे वो गुणन फल किसके बराबर होना ची पहले और 30 रहा पहले और 30 रहा प्लस प्लस त्रेपन इन दोना में क्या रहा है माइनस का 1, 2 खमान बाइनस आ रहा है और एक का जैगा कौमान बारा 12 का भाग 14 मुद्ध चार चारेंड प्लस माइनस कंपन खम requiring ले लिया 636 फमार प्लस में थेपन बार और बराबर 0 इसमें यहां पर भी creation ग्र्फAnn है वहापस कमान क्या आएगा चार एँन प्लस 3 पन और इधर बच गया N-12 बढ़ाबर 0 दोनों के बढ़ाबर 0 कर दो 4N प्लस 53 बढ़ाबर 0 4N बढ़ाबर माइनस 3 पन और N बढ़ाबर माइनस 3 पन बटे 4 इधर N-12 बढ़ाबर 0 N बढ़ाबर कितना हो गया 12 अब मैंने आपको पहले बताया था कि N का मान है वो कैसा आना चाहिए एक तो पूर्णाग होना चाहिए और एक धनात्मक होना चाहिए क्या ये पूर्णाग और धनात्मक है इसलिए ये N का मान हमारे लिए नहीं होगा क्यूंकि ये पूर्णांक और दनात्मक ने यूआ प्रसंट को साल करने का तरीख ने का हमारा यसे प्रकार की पर अपने को सुखना है S N का मान दिया हुआ है N अपने को ग्याद करना है समांतर स्रेडी से A वर D अपन ग्याद कर सकते हैं फिर यहाँ पर अपने गुमलेगी एक स्द्वी का समीकर्ण मनेगी और इस्द्वी का समीकर्ण को सरल करके यहाँ से N का मान ग्याद करना है और n का मान में सा धनात्मक और पूर्णांक होगा नेक्स्ट परसंदेखे च्वाथा पत्चिस पदों का योगफल ग्याद करो जहां पत्चिस पदों का योगफल ग्याद करो जहां एन बराबर अपने को दो परसंदेश के अंदर दे रखे दुनों में 35 पदों का योगफल ग्याद करना है और AN बराबर 3 फ्लस 4N तो अपने पहला रहते हैं AN बराबर 3 फ्लस 4N यहाँ पर अपन पहले A1 और A2 ग्याद करेंगे 3D के लिए पहला क्या होता A1, A2, A3, A4, A5, A6, A7, A8 ऐसे होता है तो पहले अपन A1, A2 ग्याद करेंगे अब यहाँ अपने को दो पदी ग्याद करने हैं क्यों करने हैं क्योंकि सारवा नदर के लिए हमारे पास A1 और A2 होना जरूरी है A2 में से A1 को गटाएंगे तो D आ जाएगा D और A1 लिको A लिको A की बात है तो D और A ग्याद हो जाएगा D और A ग्याद होने के बाद आपर 35 पद होगा योगफल ग्याद कर सकते हैं तो ऐसा प्रसंद जिसके अंदर N वाला प्रसंद है यह दि कुछ भी इसमें समझ दे नहीं आता सिद्धा आप N के मान रखोगे 1 और फिर रखोगे 2 दो मान रखने A1 A2 गया तो इस परकार का प्रसंद S निम्दी योगफल वी की रूप में भी दे रखाओगा वो पर आग्याल करेंगे तो यहां मैं रखता हूँ N बराबर 1 रखने पर तो A1 बराबर हो जाएगा 3 प्लस 4 गुणा 1 यहां पर N है 4 गुणा 1 यहां पर BN था 1 रख दिया तो A1 बराबर कितना हो गया 4 और 3 7 A1 लिखो A1 लिखो एक ही बात हुई पर्थम पदन पर्थम पदन A1 लिखो एक बात हुई और A2 अब N बराबर मैं किता रखूँगा 2 रखने पर N बराबर किता रखेंगा यहां पर 2 तो यह A2 हो गया 3 प्लस 4 गुणा 2 4 गुणा 2 8 8 और 3 कितने हो गई 11 A1 A2 ग्यात हो गया अब D ग्यात कर दे नहीं किया होगा D बराबर क्या होगा A2 माइनस A1 दूसरे में से पहले पर गटाएंगे तो सारवंतर आजाएगा 11 माइनस 7 बराबर 4 सारवंतर कितना आएगा सारवंतर आजाएगा 4 A अपने पास 7 है अब 25 पदों का क्या ग्यात करना है योग फल तो अपन N का मान कितना है 25 S 25 बराबर N बटा 2 कॉस्ट कर 2 A पलस N माइनस A गुणा D S 25 25 बटा 2 कॉस्ट कर 2 गुणा 7 ये का मान 7 है पलस 25 माइनस A गुणा D का मान है 4 S 25 बराबर 25 बटे 2 कॉस्ट 7 का 2 से गुणा 14 25 में से 1 गया 24 और 24 का 4 से गुणा करेंगे तो 96 S 25 बराबर 25 गुणा 96 और 4 कितने होगे 110 बटे 2 2 का बागस में जाएगा 55 बार और ये 25 गुणा 25 गुणा करेंगे 25 पंजे 125 बारा 25 पंजे 125 और बारा 133 तो इस परकार इस परकार का परसन आएंगे तो इसको अपने अलतरे करने परीका ये रहेगा जैसे अपने दूसरा परसन ये और देखते हैं यहां पर देखो इदर AN बराबर 7-3 लिखा उगा पहले N बराबर किता रखेंगे 1 तो A1 बराबर हो जाएगा 7-3 गुणा 1 बराबर 4 3 का 1 से गुणा करेंगे 3 7 में से 3 गया 4 अब यहां आपन N का मान किता रखेंगे 2 तो A2 बराबर हो जाएगा साथ माइनस तीन गुणा दो तीन गुणा दो छे साथ मैसे छे गटाएंगे तो एक अब अपन डी ज्याद कर सकते हैं A2 माइनस A1 A2 कितना है एक है और A1 कितना है चार एक मैसे चार गया माइनस के कितने बच गई तीन अब अपने को ग्याद करना है N बराबर 25 पर दो का योग फल सुतर यह देगा S N बराबर N बटा 2 कोस्ट 2 A पलस N माइनस A गुणा D S 25 बराबर N का मान 25 बटा 2 2 गुणा A का मान कितना है 4 पलस 25 माइनस A गुणा माइनस 13 D का मान माइनस 3 S 25 बराबर 25 बटा 2 कोस्ट 14 का 2 से गुणा A 25 में से 1 गया 24 और 24 का में माइनस 3 से गुणा कुणा माइनस गया 24 तिया बैतर बराबर हो जाएगा 25 गुणा माइनस 8 में से बैतर गटा हो भई पीछे बच गया 64 वो भी किसका है माइनस का 2 का बाग दे दू तो यह हो गया माइनस का 32 25 गुणा माइनस का 32 क्लिए रहे 25 का 200 गुणा करीं 55 पांच 55 और पांच माइनस का कितना आएगा 800 तो यह जो एन वाड़ा टाइप जो एन के रूप में अपने को समिकर्ण के रूप में जो परसंदिया वा था उसको हल करने का तरीका हमारे पास यह रहेगा सबसे पहले दो बास इसमें ध्यान रखनी है पहली है कि एन का मान रखोगे एक और बी उसके बाद अपने को देखना है कि 25 पतों का योगफल ग्याद करना है या 25 वापद ग्याद करना है जिदि सीधा पोचता 25 वापद तो यहाँ पर अपने को यह ग्याद करना है कि कोई जरूरत नहीं थी सीधा अपन यहाँ से ग्याद कर सकते है एन का मान क्या रखो क्योंकि यह है क्या एन वापद है एन वापद है इसका मलब एप 25 ग्याद कर सकते सीधा यहाँ रखे ग्यात करेंगे उसके बाद इन पत्रिस पदों का योग फल ग्यात करेंगे नेक्स्ट परसन देखें विजात्यों एक समांत्र सेडी के पहले 51 पदों का योग ग्यात के जिसमें द्वित्य वत्रित्य पद क्रमशह 14 वह 18 है अब देखो दर दूसरा और अपने को दिया हुआ है तीसरा पद दूसरा और तीसरा दूसरा पद है दिया हुआ प्रसन के अंदर तो अपन क्या लिखेंगे एटू एटू लिखेंगे एटू दिया हुआ अपने को चौधा और A3 अपने को दिया हुआ है अठार तो मैंने का था कि सम्मांगर से यह होती है A1 A2 A3 A4 से होता है तो यह अपने को D ग्याद करना है वो जरूर निक A2 मैंसे A1 गटा हो A3 मैंसे A2 ग्याद ग्याद सकते हैं अपर तो अपन ऐसा करेंगे आपर D सिधा ग्याद कर सकते हैं कैसे A3 माइनस A2 यह हमारा क्या हो जाएगा D तो अठा माइनस जबुदा बराबर कितना हो गया चार हो गया अब अपन A भी ग्याद कर सकते हैं क्योंकि दूसरे मैंसे चार गोड़ेंगे पहला पर बराबत होगा तो देखिए दर A1 A2 माइनस A1 बराबर क्या होता है D A2 कमान कितना है 14 माइनस A1 और D कमान कितना है 4 अब यह मैनस कहेंगे प्लस मुझाएगा यह प्लस कहेंगे तो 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 अचार बराबर A1 और A1 बराबर हो जाएगा A1 ग्याद कर लिया D ग्याद कर लिया A1 लिको A लिको A की बात है पर्थम पद और सारवंतर ग्याद हो गया स्रेनी का अब अपने को 11 पद होगा योग पल ग्याद पहना है तो हमारे पास उतर क्या है S N बराबर N बटा 2 2 A प्लस N माइनस A गुना D S N बराबर N बटा 2 2 गुना A का माँ 10 पलस N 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 2 का भाग 120 मुझा जाएगा 60 बर 51 गुना 60 गुना कर लो 6 56 33 36 वापस देखो यहाँ पर समझना है यह तो आप पर लोगे सुत्रमान लगना यहाँ पर देख लो A2 14 है A3 18 यह प्रसन अपना दिया वायागी दूसरा पद और 30 पद तो D ग्याद कर सकते हैं कि समांदर सेड़ी क्या होती है A1 A2 A3 A4 A5 अब यहाँ अपने को 14 और 30 दे रखा है तो भी अपन ग्याद कर सकते हैं 4 मैं से 3 गटाया तो D आजाएगा 3 मैं से 2 पत तो भी D है 2 मैं से पहले गड़ें आए A1 कैसे करेंगे अपने को पता है कि यदी दूसरे मैं से मैं पहला पद गटाऊंगा क्या अपराप्त होगा D तो दूसरा पद है अपने पास कितना है 14 पहला पद अपने ग्याद करना सारवं तरब यह पने ग्याद कर लिए तो दूसरे मैं से दूसरे को घटाँए वो कितना आया 4 मैंस का पक्सांदेनी प्लस में यह प्लस का था माइनस में 14 मैंसे 4 गया फिछ बच गया दूसरा तरीका है कैसे इसको मैं यह लिख सकता हूं A प्लस D और इसको मैं लिखता हूं A plus 2D पहले बताता है पांस-टम लोग दो में यह तू को पन क्या लगते हैं a प्लस D a3 को क्या लेके और प्लस टूडी अभी दो समय नमने गई दूसरी मैं से पहले गड़ा दो तो यहां से डी कमाना जाएगा रवापस रखो इसमें एकमानद में उस तरीके से सकते हो यह सिंपल इसलिए मैंने आपको ये तरीका बताया इस पर काईर का परसना आएगा तो भी आप उसको आसान तरीके से हल कर सकते हो अब अब अपन देखते हैं एक और नेक्स्ट टाइप कि समानरा शेटी का परथम वो अंतिम्पद क्रमा साथावा 350 है तता सार्वन्त डी वरादर नो हो तो इसमें पदो की संख्या वो योग गयात करो अब ये अपने को पता है कि योग गयात करने के लिए हमारे पास पदो की संख्या का होना आवश्यक है सुचन के अंदर यह आन का मान नहीं है तो अपन योग याद नहीं कर सकते इसलिए पर अपन ग्याद करें। A गुणा D A N का माने 350 A का मान 17 N अपने को ग्याद करना है और D का माने 9 9 का अंदर गुणा कर लो 350 बराबर 17 प्लस 9 N माइनस 9 9 का N से गुणा करें 9 N 9 का 1 से करेंगे तो माइनस 9 17 में से 9 गया 8 बच क्या तो 350 बराबर 8 प्लस 9 N 8 प्लस का N पक्षांत्रन करेंगे तो माइनस में 350 माइनस 8 बराबर 342 अब यहाँ पर N गुणा में है 9 गुणा में है पक्षांत्रन करेंगे भाग में आ जाएगा 342 बटा 9 9 होगा भाग 34 के अंदर दे दू 9 तिया 27 7 बच गया बैतर बैतर में जाएगा 8 प्लस तो इस स्रैनी के अंदर कुल कितने पद है 38 पद है 38 पद है N का मान आ गया अब अपने वो गेस ने पूचा कि इनके पदों के संग्या तदा इनका योग ग्याद करो तो S N बराबर N बट्टा 2 कॉस्ट्रक A प्लस N अच्छा यह मैंने सुत्र आपको पहले समझा दिये था कैसी आया तो यहाँ पर क्या हो जाएगा N का मान है अपने पास अंतिम पद अपने को परसन के अंदर दिया होगा है तो अपने सीधा सुत्र से इसे हल कर सकते है यदि अंतिम पद नहीं दे रखा है तो फिर अपने को वो सुत्र लगाना पहलेगा N बट्टा 2 कॉस्ट्रक 2 A प्लस N माइनस 1 मागुना D तो S 38 बराबर 38 बट्टा 2 कॉस्ट्रक एक आमान प्रत्थम पद कितना है 17 प्लस अंतिम पद 350 S 38 बराबर 2 का बागद दू 38 में 19 और 350 और 17 हो जाएंगे 306 तो अब इसका गुना करेंगे गुना कर लो इनका 6973 तो इस परकार 38 बट्टा का योगफ़न और इस रढ़ने के अंदर 38 बट्टा है प्रसंद के अपने सीदा दे रखा था प्रत्थम पद्यावा अंतिम पद्यावा डीदीवा चाहिए क्या N चाहिए और N और N का योग पहले हैं गयाद कर लिया तो इस परकार अपन परस्टनों को अल करेंगे बाकिल के पर्थन अपन अगली क्लास में